आज हम लोग रिकॉल history ब्रश को देखने वाले हैं। ये ब्रश आपकी मेहनत को थोड़ा सा सेव करेगा। तो देखते हैं कैसे इसका हम यूज़ करते हैं। ये मॉडल जो आप देख रहे हो, इस मॉडल को हमने लाइट बॉक्स लिया है। लाइट बॉक्स में आप क्लिक करोगे, प्रोजेक्ट में आप देखोगे यहाँ पर एक डेमो हेड फीमेल का मॉडल है। इस पर आप डबल क्लिक करोगे तो आपका ये फीमेल का मॉडल जो है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। आपको कोई ज़रूरत नहीं है कहीं से बाहर से लाने की मॉडल। ZBrush आपको डिफ़ॉल्ट कुछ मॉडल देता है जिस पे आप काम करके सीख सकते हैं। तो अब इस मॉडल के लिप्स पे हम काम करने वाले हैं। थोड़ा सा क्लोज कर लेते हैं ये, और इसके डिवीजन्स थोड़े से इंक्रीज़ कर लेते हैं। कंट्रोल डी से ये डिवीज़न बढ़ जाएगा। देखो आप यहाँ पर ये अगर इसके डिवीज़न को कम करेंगे तो थोड़ा सा रफ दिखाई देगा। तो शिफ्ट और डी से इसके डिवीज़न कम होते हैं एंड कंट्रोल डी से डिवीज़न इसके इंक्रीज़ होते हैं। तो यहाँ पर डिवीज़न थोड़े से बढ़ा लिए हैं। अब देखिए ये ब्रश का साइज़ रेड कलर से जो सर्कल आ रहा है काफ़ी बड़ा आ रहा है। तो हम यहाँ से ब्रश का साइज़ ड्रॉ साइज़ से थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं, राइट। सबसे पहले हमें क्या करना है, इसके ऊपर स्कल्प्ट करना है। स्कल्पटिंग करने के लिए हमारे पास कुछ होना चाहिए। तो लेट्स की हम यहाँ पर जो ब्रश है हमारा, यहाँ पर हम ड्रैग रिएक्ट पे क्लिक करते हैं और कोई अल्फ़ा लेते हैं। अल्फ़ा में कुछ स्क्रैचेस लेते हैं, लाइक कि ये स्क्रैचेस हैं। इसके अलावा भी हमारे पास कुछ स्क्रैचेस पड़े हुए हैं, लाइक कि ये भी स्क्रैचेस हैं। ये बाय डिफ़ॉल्ट पड़े हुए हैं, आपको कहीं से लोड करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये स्क्रैचेस हम इस लिप्स पे लगाना चाहते हैं, तो चलो लगा के देखते हैं हल्का सा। ये देखिए ये स्क्रैचेस आ रहे हैं कुछ इस टाइप से, और लगा लेते हैं इन पे। ऊपर भी कुछ चाहिए होगा हमको, ऊपर के लिप्स पे कुछ इस टाइप से, और कुछ थोड़े से इंक्रीज़ करते हैं कुछ इस टाइप से। इधर भी नीचे साइड में भी हमें कुछ चाहिए होंगे और इधर भी चाहिए होगा। तो थोड़े से हम यहाँ पर काफ़ी सारे हमारे पास स्क्रैचेस आ गए हैं। इसके अलावा आपको लगता है कि कुछ और भी आपको यहाँ पर ऐड करना है तो आप अल्फ़ा को चेंज कर सकते हैं। लेट्स की थोड़ा सा स्किन में भी हमें आ, आ, इस टाइप की स्किन हमें आ, करनी है। साइज़ बड़ा करते हैं और यहाँ पर हल्का सा इसको इंक्रीज़ कर देते हैं। थोड़ा सा नॉस्ट्रिल पे भी आपको लगता है करना है, आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, history recall brush को यूज़ करना है और वो आपके काम को और आसान बना देगा। तो चलते हैं यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर ब्रश आ रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर हिस्ट्री देखो, एच history recall brush यहाँ पर हमें दिखाई नहीं दे रहा है, ये रहा यहाँ पर हिस्ट्री रिकॉल। तो आप इसको, ये बहुत लाइब्रेरी में बहुत सारे ब्रश आ रहे हैं, आप कंफ्यूज हो सकते हैं।
तो ऐसे आपको सर्च करना पड़ सकता है, ढूंढना पड़ सकता है। बी क्लिक करेंगे कीबोर्ड से और H for history, H click करेंगे तो आपको देखिए ये शॉर्ट लिस्ट करके देगा। History Recall Brush, इसको आप क्लिक करेंगे। अब इसको यूज़ कैसे करना वो देख लेते हैं। तो ये देखिए ऊपर इसकी हिस्ट्री चल रही होती है, यहाँ पर ये येलो कलर से जो स्लाइडर आ रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं, पीछे और पीछे और पीछे और पीछे, जहाँ से ये स्ट्रोक लगाने स्टार्ट किए हैं, यहाँ से देखिए ये पहला स्ट्रोक पड़ा था और पीछे यहाँ पर, तो स्लाइडर को यहाँ पर छोड़ देना है, राइट। अब हमें क्या करना है, अपने कीबोर्ड के कंट्रोल बटन को प्रेस करना है और इस स्लाइडर के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और फिर इस स्लाइडर को बढ़ा देना है और बिल्कुल लास्ट तक ले जाना है। तो देखिए यहाँ पर जो हिस्ट्री थी यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं, यहाँ से जो भी हमने अपडेट करना स्टार्ट किया है और यहाँ तक जो भी होगा उसको हम रिकॉल कर सकते हैं, बैक करके ले जा सकते हैं, रिव्यू कर सकते हैं उसका, ठीक है। तो कैसे करना है हमने देखिए यहाँ पर लगा दिया है और जो ब्रश था वो ऑलरेडी लोडेड है। ये देखिए साइज़ है, इस साइज़ को हम कम कर लेते हैं ब्रश के साइज़ को, और अब हमें ये नहीं चाहिए तो आप यहाँ पर बस सिंपली क्या करना है आपको, तो देखिए ये यूज़ नहीं हो रहा है क्योंकि आपका जो ब्रश है वो सिमेट्री ऑन है। आप देखिए दूसरे साइड में भी रेड कलर से एक पॉइंट आ रहा है, ये सिमेट्री ऑन है, तो इस सिमेट्री को हटाना पड़ेगा। अगर ये सिमेट्री ऑन होगी तो ये ब्रश काम नहीं करेगा, History Recall Brush. तो इस सिमेट्री हटाने के लिए आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड से एक्स बटन को प्रेस कर देना है, ये ऐसे करके। अब देखिए ये ब्रश काम करेगा। ये देखिए जहाँ पर ये वापस था, जैसा शेप था ये उसी शेप में इसको वापस लेके जा रहा है। ये देखिए आपको जहाँ जहाँ तक नहीं चाहिए वहाँ पर आप इस ब्रश को चला सकते हैं। देखिए इधर भी नहीं चाहिए आपको, आप इस साइड में थोड़ा सा आ सकते हैं, ये नहीं चाहिए आपको, हटा दीजिए आप। तो ये ये बेफिक्र होके आप चलाइए, ये आपके शेप को नहीं बिगाड़ेगा, बस जो स्ट्रोक आपने लगाए हैं लास्ट में ये उन स्ट्रोक को रिमूव कर देगा। तो ये हमारा जो रिकॉल ब्रश था उस इस तरह से हम लोगों ने यूज़ किया है। चलो एक बार दोबारा से फिर से रिपीट कर लेते हैं अगर समझ में नहीं आया तो। क्लिक करना है बी फॉर ब्रश और एच फॉर हिस्ट्री। यहाँ से देखिए History Recall Brush आपने लोड कर लिया है। अब इस स्लाइडर को आपको लेके जाना है जहाँ से स्ट्रोक आपने चलाने स्टार्ट किए थे, यहाँ से स्ट्रोक स्टार्ट होगा और आपको कंट्रोल बटन से स्लाइडर के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद इस स्लाइडर को लास्ट में छोड़ देना है। अब आपका ये History Recall Brush रेडी है। तो अब आपको जो भी स्ट्रोक नहीं चाहिए उसको आप रिमूव कर सकते हैं। देखिए बहुत ही आसानी से ये रिमूव हो रहा है।
ये यहाँ से नहीं चाहिए था हमको, ये एक्स्ट्रा स्ट्रोक लग गए थे। तो आपके ओरिजिनल शेप को ये बिल्कुल भी चेंज नहीं करेगा, बेफिक्र होके चलाइए। ये देखिए एकदम नॉर्मलाइज कर दिया इसने, और लास्ट में जो स्ट्रोक चाहिए था बस यही स्ट्रोक हमारे पास बचा है। अब इस स्ट्रोक में आप नॉर्मल जैसे काम करते हो तो वैसे आप कर लो स्टैंडर्ड ब्रश, और यहाँ पर शिफ्ट के साथ में इसको स्मूथ कर लो ताकि ये मर्ज हो जाए ये ओरिजिनल शेप के साथ में। तो इसको हमने यहाँ से मर्ज कर लिया, यहाँ से थोड़ा सा मर्ज करते हैं ये इस तरह से हल्के हल्के से, यहाँ पर भी कुछ इस टाइप से। तो ये शेप हमारा बन गया। तो इस तरह से हमने क्या किया, history recall brush देखा कैसे काम करता है। आप लोग इसकी प्रैक्टिस करना। नेक्स्ट सेशन में नए टॉपिक के साथ हम मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू। कमेंट में आप लोग बता सकते हैं कि आपको किस टाइप की वीडियो की ज़रूरत है। आगे यहाँ पर हर टॉपिक, सभी प्रकार के टॉपिक की वीडियो आपको अवेलेबल होने वाली है।